Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Ghrishneshwar jyotirlinga जो महाराष्ट्र में है वहाँ के दर्शन कराएंगे। तो चलो, हम लोग बस का वेट कर रहे थे, बस हमको मिल चुका है, बस में बैठ चुके हैं।
दोस्तों, हम लोग ये शिरडी बस स्टैंड से बस ले चुके हैं और सीट भी हमको मिल चुकी है। एक बात और दोस्तों कि आप लोग को अगर घृष्णेश्वर जाना है तो यहाँ से आप लोग को छत्रपति संभाजी नगर के लिए बस आपको लेनी पड़ेगी, तो वही आप लोग को घृष्णेश्वर ले जाने में मदद करेंगे दोस्तों।
तो दोस्तों, यह मंदिर महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले, जिसे अब छत्रपति संभाजी नगर के नाम से भी जाना जाता है, में एलोरा गुफाओं के पास वेरुल गांव में स्थित है। अगर आप यहां आना चाहते हैं तो औरंगाबाद रेलवे स्टेशन और हवाई अड्डा इसके सबसे नज़दीक है, ठीक है। यहाँ पहुँचने के बाद आपको न केवल Ghrishneshwar jyotirlinga के दर्शन का मौका मिलेगा, बल्कि विश्व प्रसिद्ध एलोरा गुफाओं को भी आप देख सकते हैं।
दोस्तों, बस का सफ़र शिरडी से आते वक्त यहीं तक था। अब यहाँ से हम लोग ऑटो का वेट कर रहे हैं। भैया ऑटो में हम लोग बैठ चुके हैं। अब ये ऑटो वाले भैया के साथ ऑटो में निकल चुके हैं। दोस्तों
दोस्तों अब थोड़ी बात करते हैं मंदिर के इतिहास और पौराणिक कथाओं के बारे में। कहा जाता है कि घृष्मा नाम की एक भक्त महिला ने यहाँ भगवान शिव की असीम भक्ति में लीन होकर उनकी पूजा की थी। उनकी भक्ति और तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव स्वयं यहाँ प्रकट हुए और इस ज्योतिर्लिंग को घृष्णेश्वर नाम दिया गया। उनकी इस अनन्य भक्ति की वजह से यह स्थान इतना पवित्र हो गया कि लोग यहाँ दूर-दूर से दर्शन करने आते हैं। दोस्तों, यह मंदिर वास्तुकला का एक अनूठा उदाहरण है। 18वीं शताब्दी में इसे महारानी अहिल्याबाई होलकर ने पुनर्निर्मित करवाया था।
दोस्तों, हम लोगों को शिरडी से आने में यहाँ पे रात हो गया, जिसके वजह से हम लोगों ने रुकने के लिए यहाँ पे एक रूम लिया है एक हज़ार रुपये में। तो दोस्तों, आज यहीं पे रुकेंगे हम। तो दोस्तों, यहाँ पे सुबह हम लोग नहा धोवा के निकल चुके हैं। यहाँ से 500 मीटर की दूरी पर घृष्णेश्वर जी का मंदिर है। तो चलो,
इस मंदिर की खास बात इसकी दक्षिण भारतीय शैली है, जिसमें लाल पत्थरों का उपयोग किया गया है। यहाँ का शिखर और मंदिर की बाहरी दीवारों पर बहुत ही बारीकी से की गई नक्काशी देखने लायक है।
दोस्तों, ये हमारा प्रसाद तैयार हो चुका है।
दोस्तों, मंदिर के गर्भगृह में शिवलिंग की स्थापना है, जिसे स्वयंभू यानी खुद से प्रकट हुआ माना जाता है। यहाँ शिवलिंग पर जलाभिषेक करना एक महत्वपूर्ण परंपरा है और लोग जल चढ़ाते समय घृष्णेश्वर नाम का भी जप करते हैं। मान्यता है कि इस नाम का जाप करने से सभी इच्छाएं पूरी होती है। और यहाँ पे एक, एक खास बात और है कि जो पुरुष वर्ग के लोग रहते हैं वो अपने ऊपर के वस्त्र को निकाल कर दर्शन करने जाते हैं और महिलाएं जो हैं उनको साड़ी पहन के जाना होता है यहाँ पे दर्शन करने। दोस्तों दोस्तों इस मंदिर का वातावरण बहुत ही शांतिपूर्ण है। चारों ओर हरियाली और नर्मदा नदी का बहता पानी इस जगह की दिव्यता को और भी बढ़ा देता है। यहाँ आने वाले लोग मानो अपने सभी दुखों और परेशानियों को भूलकर एक अलग ही शांति का अनुभव करते हैं। मंदिर में महाशिवरात्रि का त्यौहार बहुत धूमधाम से मनाया जाता है।
उस दिन यहाँ हज़ारों की संख्या में भक्त आते हैं और शिव जी की पूजा करते हैं। इसके अलावा श्रावण महीने में भी यहाँ दर्शन करने का बहुत महत्व होता है।
यह बारहवें नंबर का ज्योतिर्लिंग है दोस्तों।
अंत में आप लोग को एक सुझाव देना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ आना चाहें तो मेरी सलाह है कि सुबह जल्दी उठ पहुँचे ताकि ज़्यादा भीड़ ना हो। इसके अलावा पूजा अर्चना करने के नियमों का पालन करना ज़रूरी है। इस पवित्र स्थान का अनुभव करने के लिए यहाँ का वातावरण और शांति आपके मन को एक अलग सुकून देने वाला है।
दोस्तों, यहीं पास में ही एक और शिव जी का मंदिर है तो वहाँ पे दर्शन करने हम लोग आ गए हुए हैं और यहाँ पे नंदी जी सामने में विराजमान है और अंदर में शिव जी का एक प्रतिमा भी है दोस्तों। जय भोलेनाथ।
तो दोस्तों, यही यहाँ के Ghrishneshwar jyotirlinga का व्यू था। तो आप लोग को यहाँ का व्यू कैसा लगा है कमेंट करके बताएं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।